नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल GYAN LO में। आज हम बात करेंगे जो Convex Lens का फॉर्मूला है उसके बारे में बात करेंगे। तो इसका हम प्रूफ भी देखेंगे कि किस तरह से इसको प्रूव किया जाता है। तो ये जो फॉर्मूला है वैसे हम देख लेते हैं ये होता क्या है। One by V minus one by U equal to one by F होता है। तो ये जो फॉर्मूला होता है इसका ये होता है, इसको हम प्रूफ भी करेंगे। अब देखिए इसके अंदर कुछ चीज़ें हमें पहले जान लेनी बहुत ज़रूरी हैं। जो यू होती है वो कहाँ से कहाँ तक की दूरी होती है, वो हमारी ऑप्टिकल सेंटर से, ऑप्टिकल सेंटर से हमारी कहाँ तक की दूरी होती है, ये होती है हमारी ऑब्जेक्ट तक की दूरी। तो ऑप्टिकल सेंटर से ऑब्जेक्ट तक की दूरी यू होती है। वी जो होती है वो हमारी क्या होती है, वो हमारी ऑप्टिकल सेंटर से, ऑप्टिकल सेंटर से इमेज तक की दूरी होती है। तो ये ध्यान रखना है। एफ जो है फोकल लेंथ, ये क्या होती है, ये हमारी ऑप्टिकल सेंटर से, ऑप्टिकल सेंटर से ये हमारी होती है फोकस तक की दूरी, जो कि प्रिंसिपल फोकस है वहाँ तक की दूरी ये होती है। अगर इंसिडेंट रे की डायरेक्शन में हम लेते हैं तो ये प्लस रहता है, लेकिन अगर इंसिडेंट रे की डायरेक्शन में के उल्टा लेते हैं तो ये माइनस रहता है। ज़्यादातर ये नेगेटिव ही हमारा, यानी कि नेगेटिव ही रहता है। इसी तरह से v की जो वैल्यू है इंसिडेंट रे की डायरेक्शन में अगर हम लेंगे पॉजिटिव लेंगे। इसी तरह फोकल जो लेंथ है इंसिडेंट रे की डायरेक्शन में लेंगे तो पॉजिटिव लेंगे। तो ये चीज़ें हम जब समझेंगे इसको तो तब आपको समझ आ जाएंगी। तो चलिए हम क्या करते हैं, एक Convex Lens ले लेते हैं। तो हमने एक Convex Lens ले लिया इस तरह से, और इसके बिल्कुल बीच से हमने क्या निकाल दिया, एक प्रिंसिपल एक्सिस। तो ये क्या है, हमारा प्रिंसिपल एक्सिस है। ऑप्टिकल सेंटर कहाँ पे होगा, ये बिल्कुल जो ओ है ये बिल्कुल सेंटर के अंदर ऑप्टिकल जो सेंटर होगा, इसलिए इसको ये बोला गया है। अब, अब हमने अभी पहले केस डिस्कस किए थे कि एक एफ वन ले लिया लेफ्ट में हमने, एक टू एफ वन ले लिया, और ऑब्जेक्ट को हम बियॉन्ड टू एफ वन अगर प्लेस करें तो जो है इमेज कहाँ पर बनेगी, बियॉन्ड टू एफ वन हमने प्लेस कर दिया, इस टू एफ वन से साइड में प्लेस कर दिया इसके पीछे। तो हम इसको दे देते हैं ए बी नाम दे देते हैं इस ऑब्जेक्ट को। अब एक जो इंसिडेंट रे है तो इंसिडेंट रे ले लेते हैं। इंसिडेंट रे जो है यहाँ से बिल्कुल पैरेलल जो है प्रिंसिपल एक्सिस के गई, तो वो हमारी कहाँ से होकर जाएगी, वो हमारी फोकस से होकर जाएगी, ये यानी कि जो एफ टू से होकर जाएगी। इसी तरह से जो दूसरी रे ले लेते हैं जो ऑप्टिकल सेंटर से होकर जाएगी, ये अनडेविएटेड जाएगी, तो ये अनडेविएटेड जाएगी, तो यहाँ पर ये पॉइंट मिला और इमेज हमें यहाँ पर मिल जाएगी जब आप परपेंडिकुलर गिराएंगे प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर। इसको नाम देते हैं ए डैश बी डैश, इसको नाम दे देते हैं। तो यहाँ पर ये जो ओ है और यहाँ पर भी आप पी नाम दे दीजिए कि ये जो पॉइंट है ये आपने पी नाम दे दिया इसको।
तो इसके अंदर देखिए अब हम कुछ ट्रायंगल्स लेंगे और उनके थ्रू जो है ये हमारा लेंस फार्मूला हम निकालेंगे। तो चलिए उन ट्रायंगल्स को लेते हैं। तो पहले जो ट्रायंगल है वो हम ले लेते हैं ए बी ओ, यानी कि ये ए, ये बी और ये ओ। तो मैं हल्की हल्की सी हम ब्लैक लाइनिंग कर देते हैं इसके ऊपर, ए बी ओ ये वाली ट्रायंगल हमने ले ली। और दूसरी हमने जो ट्रायंगल ली है वो हमने ली A dash B dash O, यानी कि ए डैश बी डैश और ये जो ओ है ये वाली, ये वाली हमने ट्रायंगल ले ली। तो ये दोनों ट्रायंगल ले ली, फर्स्ट ये वाली और सेकंड ये वाली ट्रायंगल हमने ले ली। अब ये दोनों जो है सिमिलर ट्रायंगल हैं, तो इसके अगर ये सिमिलर हैं तो जो क्यों, क्योंकि देखिए एक तो ये एंगल 90 डिग्री का है यहाँ पे दोनों का एंगल 90 डिग्री का हो गया, और फिर ये ऑप्टिकल सेंटर से जो दूरी है, तो इस तरह से हम इसको मान सकते हैं कि ये सिमिलर ट्रायंगल हैं हमारे, या कहें कि ये जो दोनों एंगल हैं, ये जो दोनों एंगल हैं ये बराबर हैं, इस तरह से आप कह लीजिए, जो अल्टरनेट एंगल आप कह सकते हैं। तो कुछ भी आप जो है देख सकते हैं, जो हमने पहले भी मिरर फार्मूला डिस्कस किया था उसके अंदर हमने डिस्कस की थी चीज़ें। तो ये दोनों सिमिलर हैं तो आप इसको क्या लिख सकते हैं, A B by A dash B dash जो है इक्वल टू क्या हो जाएगा, यानी कि ये जो ए बी है वर्टिकल वाली, इसके, इसके ए डैश बी डैश आप डिवाइड में लिख सकते हैं, दोनों सिमिलर ट्रायंगल हैं। और यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, ओ ए यानी कि ऑप्टिकल सेंटर से ए तक की दूरी और ऑप्टिकल सेंटर से जो है हमारी ये यहाँ तक की दूरी, ए डैश तक की दूरी, ये चीज़। तो यानी कि ओ ए बाई आप क्या लिख सकते हैं, ओ ए डैश लिख सकते हैं, तो ये भी आप लिख सकते हैं। अब देखिए अगर हम ऑप्टिकल सेंटर से ऑब्जेक्ट तक की दूरी देखें तो ये इंसिडेंट रे इस तरफ है और आप इस तरफ लेफ्ट की तरफ जा रहे हैं तो ये माइनस यू होगी, ये ध्यान रखना है। और ऑप्टिकल सेंटर से इस फोकस तक की दूरी, ये क्या है, फोकल लेंथ होगी, और ये इंसिडेंट रे की डायरेक्शन में ही हम चल रहे हैं तो ये पॉजिटिव होगी। इसी तरह से इमेज तक की दूरी, ये जो है हमारी ये वी होगी, प्लस की होगी, क्यों, क्योंकि हम इंसिडेंट रे की डायरेक्शन में ही चल रहे हैं ऑप्टिकल सेंटर से। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। अब यहाँ पे जो ओ ए है, ओ ए, ओ ए हमारा किसके बराबर है, ओ से ए तक का माइनस यू के बराबर है। तो यहाँ पे आप लिख लेंगे यू जो कि माइनस का है, divide by O A dash. O A dash यानी कि ओ से इमेज तक की दूरी ये वी के बराबर है। तो ये आपकी एक इक्वेशन आ जाएगी, फर्स्ट इक्वेशन। तो ये आप समझ गए होंगे, ये ट्रायंगल ली और ये ट्रायंगल ली जो हमने यहाँ पे दिखाई है। इसी तरह से आप दूसरी ट्रायंगल लेंगे, जो ट्रायंगल है ओ पी एफ टू, एक तो ये ट्रायंगल ले लीजिए ओ पी, ये ओ पी और ये जो एफ टू, ये वाली ट्रायंगल, ये वाली ट्रायंगल आपने ले ली ओ पी एफ टू। और दूसरी जो ट्रायंगल आपने ली वो ली B dash A dash F two, ये लेनी है। बी डैश ए डैश ये तो इमेज वाली है और ये एफ टू, यानी कि एफ टू को अब हमने कॉमन पॉइंट बना लिया, पहले हमने ऑप्टिकल सेंटर को बनाया था। तो इसी तरह से ये भी दोनों ट्रायंगल जो सिमिलर है, ये थर्ड और ये फोर्थ, आप इसको नाम दे लीजिए, थर्ड और फोर्थ ट्रायंगल हो गई। तो आप इसको क्या लिख सकते हैं, सेम वही करना है, O P by A dash B dash लिख सकते हैं, यानी कि ओ पी जो है ए डैश बी डैश के बराबर डिवाइड में आप लिख सकते हैं। और इसी तरह से जो ओ एफ टू है इसके डिवाइड में आप क्या लिख सकते हैं, उसके डिवाइड में लिख सकते हैं, देखिए जो है ओ एफ टू ये यहाँ से यहाँ तक, यहाँ पे क्या आ जाएगा एफ टू और ये हमारा ए डैश, तो आपने यहाँ क्या लिख दिया F two A dash, O F two divide by F two A dash या ए डैश एफ टू, कुछ भी आप लिख दीजिए, ये आपने लिख दिया। अब यहाँ जो ओ पी है, देखिए ये जो ओ पी है ये किसके बराबर है, ए पी के बराबर है। ओ पी जो है ए पी के बराबर है, यानी कि ऑब्जेक्ट के बराबर है उसकी हाइट के, जो ओ पी है यहाँ बिल्कुल पैरेलल लाइन आई है यहाँ से इंसिडेंट, तो ओ पी हमारा ए बी के बराबर हो गया। तो आप इसको लिख सकते हैं A B divide by A dash B dash, यानी कि ओ पी की जगह आपने ए बी लिख दिया, ओ पी की जगह ए बी लिख दिया सिर्फ। और O F two, F two A dash को आप क्या लिख सकते हैं, एफ टू ए डैश को O A dash minus O F two लिख सकते हैं। इसको क्या लिख सकते हैं, O A dash minus O F two. तो एफ टू ए डैश की दूरी हमारी आ जाएगी ये चीज़, तो आप ये लिख सकते हैं इसको। तो ये क्या आ जाएगा, O A dash minus O F two, ये आप लिख देंगे। यानी कि ओ एफ टू किसके बराबर है, ओ एफ टू यानी कि ऑप्टिकल सेंटर से फोकस तक की दूरी एफ के बराबर है, लिख दीजिए। O A dash, O A dash यानी कि ऑप्टिकल सेंटर से इमेज तक की दूरी, ये हमारी किसके बराबर है, वी के बराबर लिख दीजिए। O F two, O F two हमारा फिर से किसके बराबर हो गया, हमारा एफ के बराबर हो गया, ये भी लिख दीजिए। तो ये हमारी आ गई सेकंड इक्वेशन, ये फर्स्ट इक्वेशन, ये सेकंड इक्वेशन। अब ये देखिए ये जो हिस्सा है A B by A dash B dash, A B by A dash B dash दोनों ही बराबर हैं, बराबर हैं। तो इसीलिए जो है आप जो है राइट हैंड साइड वाली चीज़ों को बराबर लिख सकते हैं। यानी कि अगर आप लिखना चाहें F by V minus F equal to minus U by V लिख सकते हैं। ये जो है इसके आपने बराबर लिख दी। अब इनको मल्टीप्लाई कर दीजिए, इनको मल्टीप्लाई जब आप करेंगे ये क्या आ जाएगा एफ वी, और यहाँ पे क्या आ जाएगा minus U V plus F U, ये आ गया आपके पास। आपने इस तरह मल्टीप्लाई कर दिया और इसको इस तरह मल्टीप्लाई कर दिया। अब देखिए अगर आप दोनों तरफ इसको यू वी एफ से डिवाइड कर दीजिए दोनों तरफ, तो यहाँ पे क्या आ गया यू वी एफ से डिवाइड कर दिया, यहाँ भी U V U V F से डिवाइड कर दिया, इसको भी यू वी एफ से डिवाइड कर दिया। जब आप इसको डिवाइड करेंगे तो ये क्या बच गया, वन बाय यू बच गया। यहाँ पे डिवाइड करेंगे ये क्या बच गया, माइनस वन बाय एफ बच गया। और यहाँ पे डिवाइड करेंगे एफ, ये क्या है एफ यू, तो यहाँ पे ये क्या बच गया, वन बाय वी बच गया, ये आपके पास आ गया। अब जो आपका फॉर्मूला है, यहाँ से इस यू, इस एफ को जो है आप इस तरफ ले आइए और यू को आप इस तरफ ले जाइए, तो आपके पास जो फॉर्मूला बनेगा वो क्या बनेगा, वो बनेगा one by V minus one by U equal to one by F बन जाएगा। यानी कि ये जो है आपके पास आंसर आ जाएगा जो कि आपका लेंस फॉर्मूला है। अब देखिए ये कौन सा था, यही तो फॉर्मूला था one by V minus one by U equal to one by F. तो इस तरह से आप इसको प्रूव कर सकते हैं। तो थैंक यू वीडियो देखने के लिए, और इसी तरह की वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल GYAN LO पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।